श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल शिव भक्ति मार्ग में। जो प्रदोष व्रत शुक्रवार के दिन पड़ता है उसे हम शुक्र प्रदोष के नाम से जानते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगी कि शुक्र प्रदोष का जो व्रत है मई में तेरह को रखना है आपको या चौदह तारीख के दिन रखना है, शुभ मुहूर्त क्या होने वाला है, प्रदोष काल का समय क्या होने वाला है और किन विशेष उपाय से आपके जीवन में कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होगी, आर्थिक स्थिति आपकी सदैव मजबूत बनी रहेगी, पूजन विधि किस तरह होनी चाहिए और उद्यापन आपको किस तरह करना चाहिए और ऐसा कौन सा महा उपाय आपको इस दिन करना चाहिए। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक माह में दो बार त्रयोदशी तिथि पड़ती है, एक शुक्ल पक्ष में और एक कृष्ण पक्ष में। दोनों त्रयोदशी तिथि महादेव को समर्पित होती हैं। त्रयोदशी तिथि के दिन भगवान भोलेनाथ के भक्त विधि विधान से पूजा अर्चना करते हैं, व्रत रखते हैं और कहा जाता है कि प्रदोष का व्रत महादेव को अत्यधिक प्रिय होता है और महादेव की विशेष कृपा पाने के लिए भक्त प्रदोष का व्रत करते हैं। और पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इस व्रत को करने से शिवजी अतिशीघ्र प्रसन्न भी होते हैं और अपने भक्तों का जीवन सुख समृद्धि से भर देते हैं। और जो भी भक्त नियम और निष्ठा से प्रदोष व्रत रखता है उसके सभी कष्टों का नाश होता है। त्रयोदशी तिथि के दिन प्रदोष काल में महादेव के साथ साथ संपूर्ण शिव परिवार की पूजन अर्चन किया जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार त्रयोदशी तिथि के दिन प्रदोष काल में किया गया महादेव का पूजन कई गुना ज्यादा फल देता है। यानी कि प्रदोष काल में जब आप महादेव और संपूर्ण शिव परिवार का पूजन अर्चन करते हैं तो उससे आपको अथाह गुना फलों की प्राप्ति होती है। तो चलिए जान लेते हैं कि बैसाख मास में दूसरा प्रदोष कब है और इसका क्या महत्व है। बैसाख मास में शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि तेरह मई के दिन पड़ रही है। अब जो मुहूर्त है वो क्या होने वाला है वह समझ लीजिएगा। शुक्रवार को शाम पाँच बजकर सत्ताईस मिनट से त्रयोदशी तिथि शुरू हो जाएगी और इस तिथि का समापन होगा चौदह मई शनिवार को दोपहर तीन बजकर बाईस मिनट पर। तो हम जो प्रदोष तिथि का जो व्रत है वो रखेंगे हम शुक्रवार के दिन, क्योंकि त्रयोदशी तिथि शुक्रवार के शाम को ही शुरू हो जाएगी पाँच बजकर सत्ताईस मिनट से। और आप सभी को पता है प्रदोष का जो पूजन है वह प्रदोष काल के समय ही होता है, यानी कि सूर्यास्त से पैंतालीस मिनट पहले और सूर्यास्त से पैंतालीस मिनट बाद में। तो इसीलिए ये प्रदोष जो है वो तेरह मई के दिन ही व्रत रखा जाएगा। वहीं शुक्रवार के दिन त्रयोदशी तिथि होने के कारण इसे हम शुक्र प्रदोष भी कहते हैं और इसका क्या महत्व होने वाला है वह भी जान लीजिए। परंतु पूजन का जो आपका समय रहेगा वो समय क्या रहेगा वो समझ लीजिएगा आप, क्योंकि तिथि जैसा कि आपको पता है पाँच बजकर सत्ताईस मिनट से शुरू होगी। तो प्रदोष के दिन जो पूजन समय रहेगा वह शुरू होगा शाम छः बजकर पाँच मिनट से और समाप्त होगा शाम सात बजकर पैंतीस मिनट पर, यानी कि जो समय अवधि है वो डेढ़ घंटे की प्रदोष काल की समय अवधि होगी। इस समय ही आपको महादेव का, शिव परिवार का पूजन अर्चन करना है। और इस शुभ मुहूर्त के अलावा इस दिन शाम पौने चार बजे से सिद्धि योग भी शुरू हो जाएगा और हस्त नक्षत्र रहेगा। ये दोनों ही मांगलिक एवं शुभ कार्यों के लिए सबसे ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं। तो शुभ मुहूर्त के साथ साथ इन मुहूर्त में यदि आप कोई शुभ मांगलिक कार्य करना चाहते हैं तो आप वह भी कर सकते हैं। और जैसा कि आप सभी जानते हैं, सनातन धर्म में महादेव के पूजन और व्रत का बहुत ही ज़्यादा विशेष महत्व माना जाता है। महादेव के भक्त उन्हें प्रसन्न करने के लिए शिवरात्रि, सोमवार और प्रदोष व्रत भी रखते हैं, जिससे महादेव की विशेष कृपा भक्तों को प्राप्त होती है। और कहते हैं कि महादेव तो एक लोटा जल से भी प्रसन्न हो जाते हैं, परंतु प्रदोष की तिथि महादेव को अत्यधिक प्रिय होती है। हर माह आने वाला प्रदोष व्रत भगवान शिव की कृपा पाने का सबसे बड़ा और विशेष दिन होता है। शुक्रवार के दिन पड़ने वाले व्रत को हम शुक्र प्रदोष व्रत कहते हैं। इस दिन किए जाने वाले प्रदोष व्रत से जीवन में सुख, समृद्धि और सौभाग्य का वरदान प्राप्त होता है। प्रदोष व्रत की पूजा शाम के समय प्रदोष काल में की जाती है। और शिव महापुराण के अनुसार प्रदोष व्रत करने से भगवान महादेव की विशेष कृपा प्राप्त की जा सकती है, जिससे जीवन में किसी प्रकार का अभाव नहीं रहता। इतना ही नहीं, समस्त आर्थिक संकटों का समाधान करने के लिए शुक्र प्रदोष व्रत करना आवश्यक होता है। इस व्रत के प्रभाव से हर तरह के रोग दूर होकर बीमारियों पर होने वाले खर्च में कमी आती है और भगवान शिव को ज्ञान और मोक्षदाता माना जाता है। अंततः आध्यात्म की राह पर चलने वाले को प्रदोष व्रत अवश्य रूप से करना चाहिए। और यदि आपके जीवन में धन का अभाव रहता है, आपकी आर्थिक स्थिति सही नहीं रहती, तो आपको शुक्र प्रदोष व्रत अवश्य रूप से करना चाहिए, क्योंकि शुक्र का सीधा संबंध शुक्र ग्रह के साथ होता है, जो कि आपकी आर्थिक स्थिति पे भी असर डालता है। तो यदि आपकी आर्थिक स्थिति सही नहीं रहती, आपके पास हमेशा धन का अभाव बना रहता है, पैसा आता है परंतु वह टिकता नहीं है, तो आपको शुक्र प्रदोष का व्रत अवश्य रूप से करना चाहिए। अब व्रत करने की विधि क्या होनी चाहिए वह भी जान लीजिए। देखिए, पहले तो चैनल पर मैंने शुक्र प्रदोष का पूजन विधि वगैरह हवन सब कुछ डाला हुआ है। यदि आपने वीडियो नहीं देखा है तो उसे जाकर आप एक बार देख लीजिएगा। परंतु यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ विधि दोबारा से शेयर कर देती हूँ कि आपको किस तरह से विधि करनी चाहिए। सबसे पहले पूजा अर्चना के लिए जब आप सवेरे स्नान से निवृत्त हो जाते हैं, उसके बाद आपको संकल्प लेना चाहिए। सर्वप्रथम गणेश जी, शिव परिवार, नंदी भगवान का आपको पूजन करना चाहिए। और प्रदोष के दिन आपको बिना नमक का मीठा भोजन ग्रहण करना चाहिए, यानी कि शिव महापुराण के अनुसार महादेव के व्रतों में नमक का सेवन वर्जित माना जाता है, तो आपको आज के दिन मीठा भोजन ग्रहण करना चाहिए। अब शाम के समय जब आप पूजन करते हैं, क्योंकि सुबह आप सिंपल पूजा कर सकते हैं, परंतु जब शाम के समय पूजा करते हैं तो वह पूजा थोड़ी सी विशेष होती है। शाम के समय प्रदोष काल में आप स्नान करने के बाद श्वेत वस्त्र धारण करें और यदि स्त्रियां पूजन कर रही हैं तो वह लाल रंग के वस्त्र धारण करेंगी। महादेव का आपको अभिषेक करना है, पूजन करना है, संपूर्ण शिव परिवार का पूजन करना है। महादेव को बेलपत्र, सफेद रंग के पुष्प चढ़ा के, गणेश जी को दूर्वा चढ़ा के आपको पूजन करना चाहिए। और महादेव को इस दिन आपको अबीर और गुलाल अवश्य रूप से अर्पित करना चाहिए। जो भी महादेव की सामग्री है आपके पास, आप जो भी उन्हें अर्पित किया जाता है उस सामग्री से महादेव का अभिषेक करें, पंचामृत से अभिषेक करें, दूध से अभिषेक करें। उसके बाद महादेव को बेलपत्र समर्पित करें, परंतु ध्यान रखिएगा प्रदोष के दिन बेलपत्र नहीं तोड़े जाते, एक दिन पहले ही आप बेलपत्र तोड़कर रख सकते हैं। आप साबुत अक्षत महादेव को समर्पित करें। उसके बाद जो भी आपको पूजन पाठ करना है विधि विधान से पूजन अर्चन करें। भगवान को खीर का भोग आज के दिन अवश्य रूप से लगाना चाहिए। जो साबुत अक्षत होते हैं, खंडित अक्षत की खीर ना बनाएं, साबुत अक्षत की खीर बनाकर उसका भोग लगाएं और भगवान का ध्यान करें। मंत्र जाप आपको करना चाहिए आज के दिन। ओम श्रीम क्लीम नमः शिवाय स्वाहा के मंत्र से आप खीर की कम से कम सात, ग्यारह, एक सौ आठ आहुति आपको जरूर देनी चाहिए। और जो चैनल पे मैंने वीडियो डाला हुआ है उसमें आपको हवन से लेकर पूजन तक की संपूर्ण जानकारी मैंने दी हुई है। तो इस तरह से आपको आज के दिन पूजन अर्चन करना चाहिए। हरे मूंग आज के दिन आपको अवश्य रूप से सेवन करने चाहिए। और यदि आपको नंदी मिल जाते हैं या गाय माता मिल जाती हैं तो आज के दिन आपको उन्हें हरे मूंग जरूर खिलाने चाहिए। इसके बाद साबुत अक्षत की खीर आपको आज के दिन सेवन करना चाहिए और भगवान को भोग लगाना चाहिए। अब ग्यारह या छब्बीस की संख्या में आप प्रदोष व्रत कर सकते हैं। और जब आपके ग्यारह या छब्बीस की संख्या के बाद जब आपके प्रदोष व्रत समाप्त होते हैं तो आप उद्यापन भी कर सकते हैं। पंडित जी को सीधा देकर आप उद्यापन कर दीजिए। जो भी दान दक्षिणा आप देना चाहते हैं वो देकर आप सिंपल रूप से इसका उद्यापन भी कर सकते हैं। तो यही थी आज की संपूर्ण जानकारी कि किस तरह आपको व्रत करना है। अब व्रत के दिन जो मुख्य उपाय है वो आपको क्या करना चाहिए वह भी समझ लीजिए, क्योंकि शुक्र प्रदोष का सीधा संबंध आपकी आर्थिक स्थिति से होता है। तो यदि आपकी आर्थिक स्थिति सही नहीं है तो आज के दिन आपको प्रदोष काल में, प्रदोष का जो समय है छह से साढ़े सात का होता है अभी जो गर्मियों के अनुसार, तो आपको अपने घर के एक मुख्य द्वार पे एक घी का दीपक प्रज्वलित करना चाहिए, लंबी बाती का, और बाती का मुख पूर्व या उत्तर की तरफ होना चाहिए। दक्षिण की दिशा में भूल से भी बाती का मुख नहीं रखेंगे। उत्तर या पूर्व की दिशा में आपको दीपक रखना चाहिए। इसके बाद अपने घर के अंदर मंदिर में एक घी का दीपक लगाएं। दारिद्र दुख दहन स्त्रोत का पाठ आपको आज के दिन अवश्य करना चाहिए। यदि आप पाठ खुद नहीं कर सकते हैं तो मोबाइल की सहायता से भी आप चला के पाठ को सुन सकते हैं।
इस तरह से आपको आज के दिन दारिद्र दुख दहन स्रोत का पाठ करना चाहिए। और दूसरा जो विशेष उपाय है वो यह है कि यदि आपके घर की आर्थिक स्थिति सही नहीं रहती है और घर में हमेशा लड़ाई झगड़े का माहौल बना रहता है तो कपूर की दो बट्टी लेकर, साबुत जो कपूर है, देसी कपूर भी आप ले सकते हैं, घर के ऐसे स्थान पे या मंदिर में रख दीजिए जहाँ पर किसी के हाथ ना लगते हों। वो कपूर अपने आप घुलता जाता है, उड़ जाएगा वो कपूर, आपके घर की पूरी नेगेटिविटी को खींच लेगा। तो इस तरह से दो मुख्य उपाय मैंने आपको बताए जो कि आपको शुक्र प्रदोष के दिन अवश्य रूप से करने चाहिए। तो यही थी आज की जानकारी। जानकारी यदि पसंद आई हो, समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और यदि मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो शिव भक्ति मार्ग को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल बटन दबाकर शिव भक्ति मार्ग परिवार का हिस्सा जरूर बन जाइएगा और इस वीडियो को अपने अन्य प्रियजनों के साथ शेयर करके पुण्य अवश्य कमाइएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, जय माता रानी दोस्तों।